Hello everyone, welcome to KV TEACHERS GUILD. So बच्चों, अभी हम डिस्कस करेंगे सिक्स क्लास साइंस का एक Question Paper. ये करंट सेशन के Half Yearly Exam का पेपर है, PM Shri Kendriya Vidyalaya का। और सबसे पहले सेक्शन ए में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं। First is, which of the following is not an example of monocot seed? इनमें से कौन मोनोकॉट सीड का एक एग्जाम्पल नहीं है? मोनोकॉट सीड्स हम उनको बोलते हैं जिनमें सिंगल कॉटिलीडन होता है। जैसे कुछ सीड्स ऐसे होते हैं जिनको आप दो इक्वल पार्ट्स में स्प्लिट कर सकते हैं। देखो ये वो कुछ एग्जाम्पल्स हैं, जैसे बीन, पीनट, वॉलनट। पीनट मूंगफली जब आप खाते हैं तो मूंगफली को आप देखेंगे उसका जो सीड है ऐसे दो इक्वल पार्ट में स्प्लिट हो जाता है। इन दोनों पार्ट्स को हम बोलते हैं कॉटिलीडन। तो जिनमें दो कॉटिलीडन्स होते हैं उन्हें हम बोलते हैं डाइकॉट, डाइकॉट सीड्स। और जिनके सीड को आप स्प्लिट नहीं कर सकते, जिनमें सिंगल कॉटिलीडन होता है, जैसे कॉर्न है, उन्हें हम बोलते हैं मोनोकॉट सीड्स, मोनोकॉट। ओके, तो क्वेश्चन था कि इनमें से कौन मोनोकॉट सीड का एग्जाम्पल नहीं है, मतलब किसमें एक से ज़्यादा दो कॉटिलीडन होते हैं। वीट, गेहूं आपने देखा होगा, सिंगल ही कॉटिलीडन है। कॉर्न अभी देखा, इनमें भी सिंगल है, दोनों मोनोकॉट है। राइस, चावल का जो सीड है, चावल भी दो इक्वल पार्ट में ऐसे अपने आप स्प्लिट नहीं होता है, तो ये भी मोनोकॉट है। बीन्स हमने देखी, इसमें दो कॉटिलीडन्स हैं, तो ये मोनोकॉट नहीं है। D option is correct. Next is cold desert camel has. Cold desert camel के कितने हम्प्स होते हैं? ये वैसे पिक्चर भी आपको गिवन है। कोल्ड डेजर्ट कैमल, जिसको बैक्ट्रियन कैमल भी बोलते हैं, उसके दो हम्प्स होते हैं और कैमल अपने हम्प्स में फैट स्टोर करता है। A option is correct. Now tea leaves from tea are separated by which method? चाय पत्ती को चाय से हम किस मेथड से सेपरेट करते हैं? विनोइंग। विनोइंग हम बोलते हैं जब दो जो सब्सटेंसेस हैं उनका वेट डिफरेंस ज़्यादा होता है। एक सब्सटेंस बहुत हल्का होगा, एक का वेट थोड़ा सा ज़्यादा है। जैसे हस्क और ग्रेन, भूसा होता है और अनाज होता है, तो उन्हें हम सेपरेट करते हैं विनोइंग से। विनोइंग में एक हाइट पर दोनों सब्सटेंस के मिक्सचर को हम रखेंगे, वहाँ से जब इनको नीचे फेंकेंगे तो जो हल्का सब्सटेंस है, जैसे हस्क है, भूसा है, वो हवा के साथ उड़ के दूर चला जाएगा, यहाँ पर इकट्ठा हो जाएगा, और जिसका वेट ज़्यादा था वो नीचे इकट्ठा हो जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ पर हमें ग्रेन मिल जाता है और सामने यहाँ पर जो हस्क है वो मिल जाता है। तो विनोइंग से तो हम चाय पत्ती चाय को अलग नहीं करेंगे, एक हाइट से नीचे फेंक कर। हैंड पिकिंग, हाथ से पिक करना सिंपल, जैसे राइस में अगर चावल में कंकर है तो उसको हम हैंड पिकिंग से अलग कर सकते हैं, ऐसे भी हम चाय पत्ती को अलग नहीं करेंगे। थ्रेशिंग मतलब होता है बीट करके, जैसे स्टॉक्स को अलग करते हैं हम ग्रेन से, तो इससे भी हम टी लीव्स को टी से अलग नहीं करते हैं। टी लीव्स को टी से हम अलग करते हैं फिल्ट्रेशन से, छान कर, फिल्टर करके। तो इसमें करेक्ट है D option.
Next is shown on the right side is the technique used to separate butter from milk. ये टेक्निक गिवन है, इसको चर्निंग बोलते हैं, जिसमें जो बटर है उसे हम अलग करते हैं मिल्क से। व्हाट, अच्छा क्वेश्चन ही वही है कि ये इस टेक्निक को क्या बोलते हैं, तो इस टेक्निक को बोलते हैं churning. Next is which of the following is a body building food. इनमें से कौन सा एक बॉडी बिल्डिंग फूड है? तो बॉडी बिल्डिंग न्यूट्रिएंट है protein. Now match the following, vitamin minerals के नाम गिवन है और यहाँ पर डेफिशिएंसी डिजीज दी है। तो विटामिन ए की डेफिशिएंसी से होती है नाइट ब्लाइंडनेस, बी की डेफिशिएंसी से बेरी बेरी, सी से स्कर्वी, डी से रिकेट्स और आयरन की डेफिशिएंसी से होता है anaemia. Okay, now section B, 2 marks for each. First is name 2 food stuff from which we get carbohydrates. दो फूड आइटम्स के नाम लिखने हैं जिनसे हमें कार्बोहाइड्रेट मिलता है। So, uh, sugar, potatoes, potatoes and rice, ये रिच होते हैं कार्बोहाइड्रेट में। Next is explain the process of photosynthesis as shown in the diagram. Photosynthesis के प्रोसेस को आपको एक्सप्लेन करना है। फोटोसिंथेसिस वो प्रोसेस है जिसमें जो प्लांट्स हैं वो सन एनर्जी को, जो लाइट एनर्जी है उसे कन्वर्ट करते हैं, अ, केमिकल एनर्जी में और अपना, अ, फूड उससे बनाते हैं। तो जैसा पिक्चर में दिखाया गया है उस, अ, डायग्राम के थ्रू आपको फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस को एक्सप्लेन करना है। 2 ही मार्क का क्वेश्चन है। सो फोटोसिंथेसिस वो प्रोसेस है जिसमें प्लांट्स सनलाइट एंड वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड को यूज करते हैं, अ, और क्रिएट करते हैं ऑक्सीजन और एनर्जी, अ, शुगर की फॉर्म में। ओके, तो इस प्रोसेस को बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। आंसर आप लिखेंगे photosynthesis is photo, photosynthesis is, uh, the process by which plants use sunlight, then water and carbon dioxide, carbon dioxide to create, uh, to create oxygen, जिसे फिर हम यूज कर लेते हैं, and energy, energy, uh, in the form of sugar, क्योंकि, uh, जो फिगर है, डायग्राम है, उसमें शुगर गिवन है। Energy in the form of sugar. Okay, आप सिंपल भी लिख सकते हैं अगर ये डायग्राम ना दिया होता तो सिंपली हम लिखते हैं photosynthesis is the process by which green plants या बाय which plants, और वैसे दूसरे भी ऑर्गेनिजम्स होते हैं, बाय which plants convert या transform light energy, light energy into chemical energy. ठीक है, या फिर photosynthesis is the process by which plants use sunlight, water and carbon dioxide to create oxygen and energy. Next, Now what are those species called which can live on land as well as in water? उन स्पीशीज को हम क्या बोलते हैं जो लैंड और वाटर दोनों पर रह सकती है? एक एग्जाम्पल भी आपको देना है। तो उन स्पीशीज को हम बोलते हैं एम्फीबियंस, फीबियंस, और एग्जाम्पल है फ्रॉग, फ्रॉग्स। ओके, नेक्स्ट। Now यहाँ पर दो टाइप के सीड्स गिवन है। Here are two types of seeds. What difference, differences do you find among the roots and leaf venation of their plants? इनके जो प्लांट्स होंगे, जो वीट प्लांट होगा, जो किडनी बीन्स राजमा का प्लांट होगा, उनके, इनके प्लांट की रूट्स कैसी होंगी और लीफ में वेनेशन कैसा होगा, वेन्स कैसी होगी। तो बिना प्लांट को देखे ही खाली सीड को बत-, देखकर भी आप बता सकते हैं कि रूट और लीफ वेनेशन कैसी होगी। वीट क्योंकि मोनोकॉट है, इसमें सिंगल कॉटिलीडन होता है, तो जितने भी ऐसे प्लांट्स हैं जो मोनोकॉट हैं उनमें रूट्स होती हैं फाइब्रस, रूट होगी इसकी फाइब्रस और, अ, लीफ होगी पैरेलल, लीफ वेनेशन होगा पैरेलल, लीफ वेनेशन पैरेलल। और किडनी बीन्स, इनमें डाइकॉट दो कॉटिलीडन्स होते हैं, तो इनमें रूट होगी टैप रूट, और टैप रूट जब भी होती है तो जो लीफ वेनेशन है, वेनेशन वो होगा रेटिकुलेट वेनेशन, यानी कि रेटिकुलेट जो नेट लाइक स्ट्रक्चर है वो। टैप रूट ये होती है जिसमें एक मेन रूट होती है नीचे और बाकी ये सेकेंडरी रूट्स होती है। फाइब्रस रूट जिसमें कोई भी मेन रूट नहीं होती, ये होती है फाइब्रस रूट। तो जहाँ पर भी टैप रूट होती है वहाँ पर हमेशा जो वेनेशन है लीफ में वो रेटिकुलेट वेनेशन होता है, जैसे एक मेन लीफ और ये सेकेंडरी लीव्स होती है, ऐसी एक मेन when होती है इनकी लीव्स में और ये कुछ सेकेंडरी वेन्स होती है इससे निकलती हुई। फाइब्रस अगर है तो जैसे ये फाइब्रस में रूट्स होती है पैरेलल, इक्वल रूट्स होती है, तो वैसे इनकी लीव्स में भी पैरेलल वेनेशन होता है। ओके नेक्स्ट, तो, अ, वीट में होगी फाइब्रस रूट और पैरेलल वेनेशन, और किडनी बीन्स में होगी टैप रूट और reticulate venation. Now write two differences between mountain goats and goats from the plains. Mount, ये आपकी बुक का ही क्वेश्चन है, वहां पर पिक्चर भी आपको गिवन है। माउंटेन गोट्स और जो प्लेन एरिया में गोट्स रहती है दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं। माउंटेन गोट्स के जो का जो फर है, अ, उनका फर थिकर होता है जो प्लेन्स की गोट है उनके कंपैरिजन में, और उनकी जो बॉडी है वो और जो लेग्स हैं वो भी ज़्यादा मस्कुलर होते हैं। ऐसा क्यों माउंटेन गोट्स के ऊपर ज़्यादा फर होता है? क्योंकि वो उनको ज़्यादा ठंडी कंडीशन में रहना होता है माउंटेन्स के ऊपर, और क्योंकि रॉकी होते हैं माउंटेन्स तो उसके ऊपर चढ़ने के लिए जो लेग्स हैं वो भी ज़्यादा मस्कुलर और स्ट्रॉन्गर होते हैं। तो डिफरेंसेस आप लिखेंगे mountain goats and plain goats. Mountain goats में नंबर वन, अ, थिकर फर, थिकर या डेंस फर, और जो प्लेन गोट्स हैं, प्लेन एरिया की गोट्स हैं, उसमें लेस डेंस फर या less thick fur, thick fur. And second इसमें strong and Musk, strong feet या फिर स्ट्रॉन्ग लेग्स या फिर मस्कुलर लेग्स, एंड इनके जो लेग्स हैं वो स्लेंडर होते हैं, मतलब पतले होते हैं, slender body and legs.
ओके, नेक्स्ट, ये दो डिफरेंसेस हो गए। Now three markers हैं। You are given two sample solutions, आपको दो सैम्पल सोल्यूशन दिए गए, आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, how do you identify that the given sample solution contains carbohydrates. So carbohydrate या स्टार्च की टेस्टिंग अगर आपको करनी है, जो भी फूड आइटम है आपके पास, सॉरी जो भी सैम्पल सोल्यूशन है उसमें कुछ ड्रॉप्स हम आयोडीन सोल्यूशन की पुट करेंगे, आयोडीन सोल्यूशन की डालेंगे। अगर उसका कलर चेंज होके ब्लू ब्लैक हो जाता है तो मतलब उसमें कार्बोहाइड्रेट्स हैं, स्टार्च है, और अगर चेंज नहीं होता कलर तो स्टार्च नहीं है। सो आंसर आप लिखेंगे, आंसर नंबर ट्वेल्व। क्वेश्चन था how do you identify that. So we will do iodine test by adding a few drops of iodine solution to the, uh, sample solutions, to the samples. Samples. If, uh, the solution turns, turns blue black color, uh, अगर solution blue black color में change होता है color, then it indicate the presence of, indicates the presence of carbohydrates. तो ये इंडिकेट करता है कि कार्बोहाइड्रेट्स उसमें प्रेजेंट है, स्पेशली स्टार्च। ओके, स्टार्च एक टाइप का कार्बोहाइड्रेट ही है। सो देख लेते हैं, क्वेश्चन था कि कैसे आप आइडेंटिफाई करेंगे कि कार्बोहाइड्रेट किसी सोल्यूशन में प्रेजेंट है या नहीं। So we will do iodine test by adding a few drops of iodine solution to the samples. If the solution turns blue black in color, then it indicates the presence of carbohydrates. Next is frame three questions which can be asked to your grandmother about traditional and modern cooking practices. तीन कोई क्वेश्चंस बताइए जो आप अपनी ग्रैंडमदर से पूछ सकते हैं, जो ट्रेडिशनल कुकिंग प्रैक्टिस थी, पहले जैसे खाना बनाया जाता था, और जो मॉडर्न कुकिंग प्रैक्टिसेस हैं। तो कोई भी तीन क्वेश्चंस इसमें आप अपनी तरफ से लिख सकते हैं कि आप किस तरीके से फूड कुक करते थे when you were young, जब आप छोटे थे, ये क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं अपनी ग्रैंडमदर से। How did you cook food when you were young. Then, uh, uh, आजकल जो पहली रेसिपी थी उसमें मॉडर्न डेज में क्या चेंजेस आए हैं ये आप उनसे पूछ सकते हैं। What old recipes, recipes, uh, have changed, the most today? कौन सी पुरानी रेसिपीज़ हैं जो आज के टाइम पे सबसे ज़्यादा बदल गई है? और आप पूछ सकते हैं कि जैसे पहले किचन में टूल्स कम होते थे तो कौन सा मॉडर्न टूल आपको ऐसा है जो कि आपको पसंद है, या फिर do you like, क्या आपको पसंद है जो मॉडर्न टूल्स हैं किचन में, जैसे मिक्सर ग्राइंडर है, ये सब पहले नहीं होता था, हाथ से ही होता था सारा काम। मॉडर्न किचन टूल्स, क्या आपको मॉडर्न किचन टूल्स पसंद है, या फिर और दी ओल्ड वंस, या फिर जो पुराने थे वो। ओके, कोई दूसरा भी क्वेश्चन आप लिख सकते हैं इसमें अपनी तरफ से। Next, now what are millets, why are millets considered a healthy choice of food? Millets को हम एक हेल्दी फूड क्यों बोल, क्यों बोलते हैं? क्योंकि उसमें फाइबर होता है, विटामिन्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं, डाइजेशन में हेल्प करता है, एनर्जी हमें प्रोवाइड कराता है। Is taking only millets in our diet enough for balance diet? क्या सिर्फ मिलेट्स खाना इनफ है हमारी बैलेंस डाइट के लिए? तो नहीं, बैलेंस डाइट में सभी न्यूट्रिएंट्स होते हैं। तो जैसे मिलेट्स में विटामिन सी नहीं है, विटामिन बी ट्वेल्व नहीं है, फैट्स नहीं है, तो इसलिए सिर्फ मिलेट्स खाना काफ़ी नहीं है, इनफ नहीं है बैलेंस डाइट के लिए। हमें बाकी जो चीज़ें हैं, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, प्रोटीन्स, फैट्स, ये सब भी खाने होंगे। तो आंसर आप लिखेंगे पहले कि मिलेट्स क्यों healthy choice of food consider किया जाता है। तो millets are considered a healthy choice of food because, because they are rich in, क्योंकि वो रिच होते हैं in fibre, fibre and vitamins and minerals. So they are good for digestion and, uh, give us energy. They help in digestion and give energy. Okay, then, uh, is taking only millets in our diet enough for balanced diet? So no, taking only millets is in our diet is not enough for balanced diet, as it don't have, it don't, doesn't have, have, uh, proteins, proteins, fats, healthy fats and, uh, some vitamins, some vitamins like vitamin C. Okay, so we should eat, we should eat other foods also, हमें दूसरे फूड्स भी खाने होंगे for complete nutrition, for complete nutrition या फिर for, uh, to complete our balanced diet nutrition.
ओके, क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार फिर से। मिलेट्स को क्यों हेल्दी फूड कंसिडर किया जाता है? So because they are rich in fibre, vitamin and minerals, they help in digestion and give energy. Then क्या सिर्फ मिलेट्स लेना, डाइट में सिर्फ मिलेट्स लेना बैलेंस डाइट के लिए काफ़ी है? सो नो, काफ़ी नहीं है, एज इट डजेंट हैव, क्योंकि इसमें प्रोटीन्स, फैट्स और कुछ विटामिन्स नहीं होते हैं। So we should eat other foods also for complete nutrition. Next, now section D, 4 mark का क्वेश्चन है। Draw the given diagram of flower and label it. ये डायग्राम आपको अपनी आंसर शीट में ड्रॉ करना है और लेबल करना है। सो, ये है रिसेप्टिकल, रिसेप्टिकल, देन ये है सेपल, सेपल, देन ये है पेटल्स, पेटल, ये है एंथर, ये है स्टेमन, ये है स्टिग्मा और ये है स्टाइल, स्टाइल और ये है ovary, ovary. Okay, stigma, petal, ये पेटल्स रेड कलर से, ये anther, stamen, receptacle, ovary, sepal, style. Okay, next. Now next is based on the information in the table, find out examples for these plants for each group. ये कुछ टेबल आपको कंप्लीट करनी है, 4 मार्क का क्वेश्चन है तो 4 4 एग्जाम्पल्स लिखेंगे। सो डाइकॉट में टाइप ऑफ रूट होती है टैप रूट। आप कुछ एग्जाम्पल बताने हैं डाइकॉट के, ऐसे मोनोकॉट जो सीड्स होते हैं उनमें फाइब्रस रूट होती है, तो आप कुछ एग्जाम्पल्स बताइए मोनोकॉट सीड के। सो डाइकॉट सीड्स, जैसे हमने बीन्स देखी ऊपर, बीन्स आप लिख सकते हैं, बीन्स अभी एग्जाम्पल में, और एक हमने, अ, अ, पीनट देखी थी, peanut, groundnut. Then pea seeds होते हैं, पी, अ, मटर आपने देखा होगा, वो भी दो इक्वल पार्ट्स में उसके जो सीड है वो स्प्लिट हो जाते हैं। एंड टैमरिन, इमली का सीड अगर आपने देखा है, टैमरिन सीड, तो वो भी बीच से टूट जाता है, स्प्लिट हो जाता है। मैंगो, मैंगो का जो सीड है उसके हम बाहर का जो कोटिंग है उसकी बात नहीं कर रहे हैं, अगर वो जो हार्ड कोटिंग है सीड में, गुठली में, उसको हटा के आप अंदर देखें तो अंदर जो सीड होता है उसका वो दो इक्वल पार्ट में अपने आप स्प्लिट हो जाता है, दो कॉटिलीडन होते हैं उसमें भी। आमंड, अ, बादाम, बादाम को भी आप बीच से स्प्लिट कर सकते हैं दो इक्वल पार्ट्स में। ओके, पंपकिन सीड भी होता है, वो भी आप लिख सकते हैं। फिर मोनोकॉट जिसमें फाइब्रस रूट होती है, और एग्जांपल्स मोनोकॉट के जैसे मेज, मक्का, हमने, अ, कॉर्न अभी देखा, वीट, राइस, फर्स्ट में जो एग्जांपल्स थे उसी से ले लीजिए कुछ एग्जांपल तो कोकोनट एंड बार्ले, और अभी मिलेट्स लास्ट वाले क्वेश्चन में था, ये सारे मोनोकॉट सीड्स हैं। ओके, नेक्स्ट now write two functions each of stem and root. Stem और रूट दोनों के दो दो फंक्शंस लिखने हैं। सो स्टेम सबसे पहले तो सपोर्ट करता है प्लांट को, अ, सीधा खड़ा रहने में। First is the stem holds, Holds the plant up straight, ऊपर की तरफ स्ट्रेट उसको होल्ड करके रखता है। देन सेकेंड, रूट से प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स में वाटर और फूड पहुंचाता है। रूट से वाटर पहुंचाता है और लीव से फूड। इट कैरीज, ये कैरी करता है water and food to different parts of parts of the plant. Okay, ये स्टेम के दो फंक्शंस हैं। देन रूट एक तो अब्जॉर्ब करती है, रूट वाटर और मिनरल्स को सॉइल से अब्जॉर्ब करती है। Number one, takes soil, takes water and minerals from soil, from soil. और कई बार फूड भी स्टोर करती है, जैसे टर्न, टर्निप में या फिर कैरेट में आप देखो, या फिर जो प्लांट है उसको फर्मली ग्राउंड पर होल्ड करके रखती है। होल्ड्स द प्लांट, अगर रूट नहीं होगी तो प्लांट गिर जाएगा। Plant firmly in the ground. Okay, कोई और भी फंक्शन आप लिख सकते हैं अपनी तरफ से। Next, now fill in the blanks with the words given. Blanks fill करने हैं। Herbivore, plant, milk, carnivore. Tiger is a blank because it eats only meat. Tiger सिर्फ मीट खाता है तो ये कार्निवोर है। नेक्स्ट इज डियर सिर्फ प्लांट प्रोडक्ट्स खाता है, eats only plant products and so is called, इसलिए उसको हम क्या बोलते हैं, इसलिए उसको बोलते हैं herbivore. Vor. Next is parrots eats, parrot eats only blank products. Parrots सिर्फ प्लांट प्रोडक्ट्स खाते हैं। Parrot eats only plant products. The blank that we drink, ये ब्लैंक जो हम ड्रिंक पीते हैं ये आता है काउस, बफेलोज और गोट से। इन दी, ये एक इज एन एनिमल प्रोडक्ट। तो द मिल्क वी ड्रिंक, जो मिल्क है वो हमें काउस, बफेलोज और गोट से मिलता है, तो वो एक एनिमल प्रोडक्ट है। नाउ सेक्शन ई, इसमें फाइव मार्कर्स हैं। एज द पॉपुलेशन ग्रोज, जैसे पॉपुलेशन बढ़ती है मतलब जनसंख्या ज़्यादा होती जाती है, people want more comfortable lives, लोगों को अब और ज़्यादा कंफर्टेबल लाइफ चाहिए। Forest are being cut down to meet various needs, तो फॉरेस्ट को काटा जाता है उनकी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए। How can this affect our surroundings, trees को कट करना कैसे हमारी सराउंडिंग्स को, हमारे आसपास की जो चीज़ें हैं उनको अफेक्ट करता है। How do you think we can address this challenge, आपको क्या लगता है कैसे हम इस चैलेंज को एड्रेस कर सकते हैं, क्या इसका सोल्यूशन है। तो कैसे वो अफेक्ट करता है, यानी कि क्या उसका इम्पैक्ट है पेड़ों को काटने का, और कैसे हम उसको ठीक कर सकते हैं, क्या उसका सोल्यूशन है। ये दो चीज़ें आपको लिखनी है। फाइव मार्क का क्वेश्चन है ये। पॉइंट्स में लिख देते हैं इम्पैक्ट्स। पॉइंट्स में लिखने का फ़ायदा ये एक तो स्ट्रॉन्ग आंसर आपका होता है, एक पॉइंट का वन मार्क इस तरीके से, और उसमें ग्रामेटिकल मिस्टेक्स भी कम होती है। Impacts and solution.
सो, पहला इम्पैक्ट है डिफॉरेस्टेशन से लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी होता है। जैसे जब फॉरेस्ट बहुत ज़्यादा होंगे उसमें बायोडाइवर्सिटी क्या होती है, जो प्लांट, आपके चैप्टर का ही नाम है, प्लांट्स और एनिमल्स की जो वैरायटी है, तो अगर फॉरेस्ट कम होंगे, बहुत सारी वैरायटी ऐसी है जो फॉरेस्ट में रहती थी पहले, वो अगर कट जाएंगे तो वो भी खत्म हो जाएगी। लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी यही रीज़न है कि बहुत सारी हमारी जो स्पीशीज़ हैं अभी एनिमल्स की वो एक्सटिंक्ट हो गई हैं, विलुप्त हो गई है और बहुत सारी एंडेंजर्ड है, ख़त्म होने की कगार पर है। तो एक तो ये इसका इम्पैक्ट होता है। एक इकोसिस्टम हमारा डिस्टर्ब होता है, डिस्टर्ब होता है। जैसे अभी हम बोल रहे हैं कि ग्लोबल वार्मिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, तो वो उसका एक रीज़न ये है। So loss of biodiversity and disruption of ecosystem या फिर क्लाइमेट चेंज लिख देते हैं, क्लाइमेट चेंज कि फॉरेस्ट जो है वो कूलनेस बनाए रखते हैं एनवायरनमेंट में। और सॉइल इरोजन, फॉरेस्ट जो हमारे ट्रीज़ हैं वो सॉइल को होल्ड करके रखते हैं, तो जब पेड़ कहीं से कट जाते हैं तो सॉइल लूज हो जाती है और फिर पानी, हवा या इनके साथ वो वहाँ से उड़कर या बहकर दूसरी जगह चली जाती है। और जो सॉइल का टॉप टॉप पार्ट है वही फर्टाइल होता है, उपजाऊ होता है। नीचे तो कंकर पत्थर है, तो वो जो सॉइल है अपनी फर्टिलिटी को लूज कर देती है, फिर उसके ऊपर आप कुछ उगा भी नहीं सकते। सॉइल इरोजन होता है, क्लाइमेट चेंज होता है, लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी, ये तीन हमने पॉइंट्स लिख दिए इंपैक्ट्स में। अब इसको हम सॉल्व कैसे कर सकते हैं, सोल्यूशन क्या है? एक तो अगर डिफॉरेस्टेशन किया है तो रिफॉरेस्टेशन होना चाहिए, मतलब फॉरेस्ट दोबारा से हमें लगाने चाहिए, पेड़ ज़्यादा से ज़्यादा लगाना चाहिए, लगाने चाहिए। और स्ट्रिक्ट एनवायरमेंटल रेगुलेशंस, जो एनवायरमेंटल रेगुलेशंस हैं, पेड़ों को ना काटा जाए, एनवायरमेंटल उनको, उन रूल्स को, एनवायरमेंटल रेगुलेशंस या रूल्स लिख दीजिए, उन रूल्स को और स्ट्रिक्ट बनाना चाहिए। एंड अवेयरनेस, लोगों को अवेयर करना चाहिए कि पेड़ों से हमें क्या-क्या फ़ायदे हैं, रेजिंग अवेयरनेस उस बारे में, ये इसके सोल्यूशन है। तो इम्पैक्ट्स क्या है, बायोडाइवर्सिटी का लॉस होता है, बहुत सारी स्पीशीज़ खत्म हो जाती है, क्लाइमेट चेंज होता है, सॉइल इरोड होती है। सोल्यूशन है रिफॉरेस्टेशन, दोबारा से फॉरेस्ट लगाएं, पेड़ लगाएं, स्ट्रिक्ट एनवायरमेंटल रूल्स हो और आ, लोगों में अवेयरनेस फैलाएं। Okay, next, now tick the statements that are correct. By eating rice alone, सिर्फ राइस अगर खाए तो हम फुलफिल कर सकते हैं न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट्स को ऑफ our body. कोई भी फूड कंप्लीट फूड अपने आप में नहीं है, तो ये तो रॉन्ग स्टेटमेंट है। Deficiency disease can be prevented by eating balanced diet. Deficiency disease disease होती इसलिए है कि कोई न्यूट्रिएंट की कमी हो जाती है हमारी बॉडी में। बैलेंस डाइट वो होती है जिसमें सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, तो अगर सारे न्यूट्रिएंट्स होंगे तो डेफिशिएंसी डिजीज होगी ही नहीं, तो ये करेक्ट स्टेटमेंट है। Balance diet for the body should contain a variety of food items. बिल्कुल बैलेंस डाइट में वैरायटी ऑफ फूड आइटम्स होने चाहिए, फ्रूट भी होने चाहिए और कार्बोहाइड्रेट्स के लिए ग्रेन्स भी होने चाहिए, ये करेक्ट स्टेटमेंट है। Meat alone is sufficient, again कोई भी अलोन सफिशिएंट नहीं है, तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट है। We can test the presence of protein with the help of iodine, iodine से हम स्टार्च को टेस्ट करते हैं, तो ये भी रॉन्ग है। Draw a well labelled diagram of a tree, tree का वेल लेबल्ड डायग्राम आपको ड्रॉ करना है, ट्री बनाना है और उसके डिफरेंट पार्ट्स उनके नाम लिखने हैं। तो देखिए इस तरीके से आप ड्रॉ कर सकते हैं, इसमें नाम विजिबल नहीं है। सो ये है रूट्स, रूट्स, ये है ट्रंक, स्टेम, तना, देन ये है लीव्स, लीव्स पत्तियां, ये है ब्रांचेस, ये है fruit, fruits. Okay next now इसके और में क्वेश्चन है, you are provided the following, आपको ये दो चीज़ें प्रोवाइड की गई, which one would you prefer and why, आप किसको प्रेफर करेंगे और क्यों। कैंड फ्रूट जूस, जो फ्रूट जूस कैन में आते हैं, या फिर फ्रेश फ्रूट जूस, जो फ्रूट्स से फ्रूट जूस आप फ्रेशली बनाते हैं, दोनों में से किसको आप प्रेफर करेंगे। तो फ्रेश फ्रूट जूस को हम प्रेफर करेंगे क्योंकि उसमें ज़्यादा विटामिन्स और ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स होंगे। जो कैंड फ्रूट जूस हैं उसमें प्रिजर्वेटिव ऐड किए जाते हैं ताकि वो ख़राब ना हो, एडेड शुगर होती है तो वो उतने हेल्दी नहीं होते। तो आप लिखेंगे I would prefer, would prefer fresh fruit juice, fruit juice, uh, because it has, it has more vitamins and nutrients as it is, क्योंकि ये बने होते हैं, it is made from real fruits, fruits without, uh, without added sugar and preservatives, preservatives. And canned fruit juice often contain added sugar and preservative, which is not as healthy. Canned fruit juice is are not as healthy, वो उतने healthy नहीं है। Okay, next. Now Gaurav got fractured in his leg. Gaurav के लेग में, पैर में फ्रैक्चर हो गया। His doctor aligned the bones, उन्होंने बोन को जोड़ा, अलाइन किया, and put on a plaster, plaster लगा दिया। Doctor also gave him calcium tablets, उन्होंने दी। सेकेंड विजिट पर दोबारा जब वो विजिट करने गया तो doctor gave him vitamin D syrup along with calcium tablet. Calcium tablet के साथ उन्होंने, डॉक्टर ने उसको विटामिन डी सिरप भी दी। अब क्वेश्चन है, why did the doctor give calcium tablet to Gaurav? Calcium tablet क्यों दी उन्होंने? ताकि जो बोन्स हैं वो जल्दी हील हो जाए और स्ट्रांग बने। कैल्शियम हमारी बोन्स के लिए, हड्डियों के लिए ज़रूरी है। So why did the doctor give calcium tablets to Gaurav? Uh, To help his bones heal and become strong. Strong. Next, second visit में why did the doctor give vitamin D syrup along with the calcium tablet? Calcium के साथ विटामिन डी सिरप क्यों दी? क्योंकि विटामिन डी हेल्प करता है कैल्शियम को बेटर अब्जॉर्ब करने में। बॉडी कैल्शियम को अच्छे से अब्जॉर्ब कर पाती है विटामिन डी की प्रेजेंस में। So, uh, the doctor, uh, gave vitamin D syrup along with calcium tablet to help Gaurav's body, body to, uh, Gaurav's body absorb the calcium better. Next, now what question arise in your mind about the choices made by the doctor in giving the medicines? Doctor ने मेडिसिन्स देने में जो चॉइसेस की हैं कि पहले उस, उन्होंने, अ, कैल्शियम टैबलेट्स दी, फिर उन्होंने विटामिन डी भी दिया, उनसे रिलेटेड आपके माइंड में क्या क्वेश्चंस बनते हैं? तो आप वही क्वेश्चन पूछ सकते हो कि why is vitamin D important with calcium, calcium के साथ विटामिन डी इंपॉर्टेंट क्यों है? वाई, अ, कितने, एक ही लिखना है, व्हाट क्वेश्चन, वाई इज, जबकि इसका आंसर हम दे भी चुके हैं, vitamin D important with, with calcium. So answer है vitamin D helps the body use the calcium properly for bone health. Okay, that's all students. ये था सिक्स्थ क्ला-, सिक्स्थ क्लास, अ, साइंस का एक Question Paper. होपफुली अच्छे से सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आ गए होंगे। Thank you so much for watching.